मेरे पास ऐसे बहुत से पेरंट्स आ रहे हैं जो कि ये कह रहे हैं कि जी उनके बच्चों के रिष्टे हो ही नहीं रहे हैं या उनको सही रिष्टा नहीं मिल पा रहा है नमश्कार फ्रेंज्ट्स मैं हूँ इस्ट्रॉलिजर और वास्तु किंसल्टेंट रिधी पहल है हमारे आसपास बहुत सारी शादियां हो रही है पर मेरे पास ऐसे बहुत से पेरंट्स आ रहे हैं जो कि ये कह रहे हैं कि जी उनके बच्चों के रिष्टे हो ही नहीं रहे हैं या उनको सही रिष्टा नहीं मिल पा रहा है अगर आप लोग भी ऐसी कुछ problems face कर रहे हैं तो आज जो है मैं वास्तु किस तरह से helpful हो सकता है इस problem को overcome करने में यही आप से discuss करूंगी आज So 3 directions होते हैं जो कि बहुत ही important role play करते हैं जहां तक शादी की बात है या रिष्टे कराने की बात है सबसे पहला जो direction आता है वो है east, फिर है southeast और फिर है southwest सबसे पहले हम बात करते हैं east की जब हम शादी की बात करते हैं तो सबसे पहली चीज़ क्या होती है कि जी सही रिष्टा मिलना अगर आप ये problem से face कर रही है कि जी हमें तो रिष्टा ही सही नहीं मिल रहा है बहुत time हो गया खोशते वे पर कहीं सही connect ही नहीं बैठ रहा है लोगों से सो उसके लिए east को चेक करिए अपने क्योंकि east जो है वो zone है connection का networking का सही connection होने का सही लोगों से आपके मिलने का जब तक सही लोग नहीं मिलेंगे तब तक रिष्टा कैसे होगा तो ये देखिए आपके east direction में कोई toilet तो नहीं आ रही है east direction में कोई बहुत ज़ादा भारी चीज तो नहीं पड़ी है या पीले रंग की कोई चीज तो नहीं पड़ी है अगर ऐसा कुछ है तो प्लीज इसको हटाइए और फिर देखिए कैसे रिष्टे आने शुरू होते अब रिष्टा तो आ गया दूसरा step होता है कि जी रिष्टे तो आ रहे हैं हमारे पास पर materialize नहीं हो रहे है मतलब रिष्टा तैर नहीं हो पा रहा है किसी ना किसी कारण से कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है कि पहली मुलाकात तो हो जाती है पर उसके आगे बाद बनती ही नहीं है या रिष्टा होके फिर जो है आगे उसके आगे बाद चितनी हो रहे नेक्स स्टेप जो है वो हम नहीं ले पा रहे है उसके रहे जो है South East direction, South East जो कि अगनी कोण है, अगनी कोण है, अगनी क्या होता है, अगनी action, तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि action नहीं हो पारा, next step नहीं हो रहा है, इनिसेशन, action को हम यहाँ से, यहाँ लिंक करेंगे इनिसेशन से, कि initiate ही नहीं कर पा रहे है, शुरुवात ही नहीं कर पा रहे है, आगला step लेने की, तो यह देखिए कि आपके South East direction में, क्योंकि South East जो है वो fire zone है, तो वहाँ पे कुछ water related activity तो नहीं हो रही है, जिसे कली में किस क्या वास्तो करने गई, तो उनके South East में swimming pool था, water body आ गई South East में, fire zone में आपने water को introduce कर दिया, बहुत problems face कर रहे थे वो, तो अगर आपके यहाँ पे भी South East direction में, water related कुछ भी है, जैसे मैंने swimming pool का आपको example दिया, कोई pond है, या नीले रंग की चीज है, जो की water का color है, या काले प्लीज की कोई चीज है, तो प्लीज ऐसी चीजों को वहां से हटा दीजे, क्योंकि यह अगर water आ गया, तो रिष्टा होने में, रिष्टे को formalize होने में, पका होने में दिक्कत आएगी, आप जो तीसरा direction है, जो की सबसे important direction है, वो है South West direction, South West direction है, वो पित्रों का, हमारे ancestors का direction है, देखें, लाइफ में कुछ भी हासल करने के लिए, कुछ भी achieve करने के लिए, जब तक हमारे पित्रों की blessings हमें नहीं मिलती है, हम वो चीज achieve नहीं कर सकते हैं, इसलिए South West direction को बहुत ही important direction माना जाता है, इसके अलावा South West जो है, वो relationship का भी direction है, यहां जो हम शादी की बा stability रहे, एक स्थिरता रहे, क्योंकि हमारे यहां जब शादी होती है, तो दो जनों में नहीं होती, दो परिवारों में होती है, दो परिवार जुड़ते हैं, तो यह कोशिश होती है कि जी जो इन दोनों परिवारों का रिष्टा है, वो stable रहे, आपस में प्यार बना रहे, उसके लिए southwest direction बहुत ही important है, जैसा मैंने का relationship का zone है, पित्रों का zone है, और stability, स्थिरता का zone है, हम शादी में, रिष्टे में स्थिरता चाहते हैं, तो आप यहां पर यह देखिए आप कि southwest zone में आपके कोई kitchen, toilet, और जो सबसे important चीज़ है कि वहां पर हर्याली नहीं होनी चाहि क्यों? क्योंकि southwest जो है, वो earth element है, और पेड़ पौधे जो है, जो plants है, वो air को represent करते हैं, तो air जो है, वो क्या करती है, अर्थ को, मिटी को उड़ा ले जाती है, तो अगर वहां पर पेड़ पौधे होंगे, तो रिष्टे बनने से पहले ही खतम हो जाएंगे तो ये तीन जो है, जो मैंने आपको बताया आज, इनको अपने घरों में जाके चेक करिए, और जो भी problem है, जो आप face कर रहे हैं, इन जोन से related, जैसा जो points मैंने आज आपको बताये, वो भी चेक करिए, और उनको हटाईए, फिर देखिए, इस तरहे आपके घर में बहुत जल्दी धोल नगारे बचते हैं, I hope you follow these वास्तमु टिप्स, take care, namaskar.